तो हेलो विंट कैसे हैं अब दोस्तों आपको जोकी जिस करके आप अपने टास्क को बहुत इसली कर सकते हैं धुस्तों और खुरूस फी properly को आपको पता ही thank מאוד दखेगो तो ही आप समझείत हैं मेरे चनल ऐसे टैक में पर काणोब जो Turns सब बस यह और पर यहांज नहीं डिलीट करें, तो आप यहां पर देखेंगे, आपको नीचे में लिएकशन बीन भी जाइने, तो वहां पर भी आपको नहीं दिखता, बस वहां पर यह संगे कर सकते हैं, और कितनी वीडियो आपको वहां पर हैं आप एडिट और MPTD कर सकते हैं तो बस यही चीज़ देखती ही दोस्तों आज मैं आपको एक सेटिंग बताने होना जिससे आपको पता लग जाए होगी कितना आपके पास डेटा पढ़ा है रिसाइकल बिन में या या उसका वायदा य सेटिंग पर सबसे नीचे आएंगे सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है अबाउट गैलरी का अबाउट गैलरी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है यहां पर आने के आद आपको एसा ऑप्शन मिलने माला और जहां पर यह वर्जन लिखा हुआ आपको दिख करना है आपको 51 आप continue tap करेंगे तो आपको नीशे देख रहा होगा और वहाँ पर आपको एक option enable हो गया आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है गैलरी डैप इसके लिए वीडियो रखी जिसमें सारे आप चाहें तो उसको होने के बाद आप यहां बैक आएंगे बैक आएंगे तो आपको एक option मिल जाएगा जिसका नाम है आपको दिख रहा होगा सबसे नीचे आएंगे आपको एक option मिलेगा खॉर त्रैस श्टोरिज आपको दिख रहा होगा शोट्रैस श्टोरेज आपको सको कर लेना अ उन इसको यहां से कर लेना एंगे तो आपको देखेंगे वहाँ पर एक option मिल रहा है जहां पर आपको दिखा हुआ है कि तो यह आपको पता लग जाएगा कि कितना आपका इस वहां पर वेस्ट हो रहा है रिसाइकल बिन में तो यह इसलिए यूज किया जाता है दोस्तो तो में आपको पसंद आया होगा तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तो जो सेकंड फीचर है वह भी बहुत कामका है स तो सके लिए मैं आपको ले चलता हूं दोस्तों मैं अपना Instagram के आप पोस्त पर ले आया दोस्तों हो तक है आप कई ऐसी इस्टा को भी ब्राउजिंग करते हैं या फिर कोई आप शॉप सिंग करते हैं तो आपको चाह स्ट्रीन शॉक्री चॉट लेना होता है किसी पाटका बट अज़ आफ ज़ाइब आप स्क्रींशॉट लेते हैं तो ओप पूरे पेज का भी आता है उसमें फाल्तू के चीजेए भी आती रिया है तो मैं आपको यहां पर पर अप्टर आपको उस पर क्लिक करना है, जैसी यहाँ उपन होंगे, आप देख रहे हैं, यहाँ पर एक blue color का dot देख रहा है, आपको उस पर क्लिक कर देंगे, तो आप देख रहे हैं, जितनी काम की image उसको लग रहा है, कि आपने image इमेज की photo का set करा है, तो वो आ गया है, उसके बाद यह पोस्ट पर, because आपको बता है कि copyright का issue रहता है, मैं इसलिए अपनी पोस्ट पर, आप कोई सी भी पोस्ट पर जाएंगे, या कोई से भी आप web browser पर, youtube पर, google पर, search पर, कहीं की चीज़ का screenshot लेंगे, वो automatically detect कर लेगा, कि आपने कि चीज़ का screenshot यहाँ पर इसका लेना है, मैंने photo पर save हो जाएगी, या बोसकते हैं, वो screenshot आपके पास save हो जाएगा, जो की बहुत शांदर कमाल का feature है, दोस्तो, इसके बाद जो मैं कमाल का feature बताने वाला हूँ, वो तो बहुत ही शांदर है, दोस्तो, उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ, एक browser पर, browser लेने के बाद मैं यहां पर आप शाहिद तो कुछ भी सर्च कर सकते हैं, या पर जो text आपको, चाहिए, मैं आपको बताने वाला हूँ, कैसे आप, जो image होती है, image से text के form में कैसे copy कर पाएंगे data को, लाइक, आप यहां पर search कर सकते हैं, like Google के बारे भी मैंने search कर लिया, यह आ चुका है, Google आ ग form में लेना है, तो आपने इसका screenshot लिया, screenshot लेने के राद आपको यहां से इसको crop करना है, तो कर लीजिए, अगर नहीं करना तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, तो मैं आपको यहां से इसको crop कर लिया, कि हमें इतने इतना data को, हमें इसको text form में लेना है, तो मैंने इतने का पेज खोल लूँगा जिसमें Google के बारे में जानकरी दी होगी तो मैं उसको open कर लेता हूँ यह इसलिए बता रहा हूँ आपको normal आप किसी चीज की भी screenshot ले सकते हैं तो एक normal text के form में बता रहा हूँ लाइक मैं आपको ले चलता हूँ अपने यूटूब के चैनल पर मैंने जो आए बाउट में लिखा है तो चाहूं तो आप उसके भी screenshot ले सकते हैं तो आप किसी भी चीज का जिसका आपको text के form में लेना आपको उसका screenshot ले लेना लाइक आप देख रहा होगा मैं अपने about page में आ गया हूँ यूटूब के about section में आ गया हूँ मैंने अपनी चीज का screenshot ले लिए इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है यहां पर आएंगे आप अपने home page पे आपके पास यह Google आपको दिख रहा होगा Google टूर वार आपके home screen पर रहता है सबसे बगल में आपको यह camera से निशान दिख रहा होगा आपको उस पर click करना है जैसी आप उस पर click करें है तो Google Lens आपको open हो जाएगा open होने क्या आपको करना क्या है यहां पर आपको यह media वालो जो पन दिख रहा है आपको इस पर click करना है यहां पर आपको फोटो यह वा जाएगी जिसको आपको text में लेना है तो आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने screenshot लिया था by default यह नीचे की यह दर पूरा आ गया है अगर आपको इसको copy करना है तो simply आपको यहां से यूं करना है और यहां नीचे आपको copy का option आपको दिख रहा होगा आप नीचे देखेंगे एक मिंट यह थोड़ा blur आ रहा है तो मैं इसको focus आपको देख रहा है यह copy हो चुका है अब आप इसको कह copy की पूरी चीज यहां पर paste हो चुकी है अगर आपको कोई दूसरा भी लेना स्क्रीन शोट वापिस आपको इंग इस पर जाना है यहां जाना है तो यह जो मैंने दूसरा अपना स्क्रीन शोट लिया था यह देख रहा है यह पूरा ले लिया है इसको मैंने select text कर लिया कि copy text में चला गया हूँ copy text हो चुका है और उसके बाद आप यहां पर open करेंगे तो आप देखेंगे आपका पूरा यह paste आ चुका है मतलब जो text था उसके अंदर से पूरा copy हो चुका है photo मैंसे दोस्तों बहुत ही शांदार feature है यह वाला क्योंकि होता है बहुत सारी चीज़े ह होती ही कि हमें निकालना होता है बड़ टाइप कौन करें तो आप इस feature का use कर सकते हैं जो कि प्रिंस्टॉल पीचर रहता है अगर आपके पास यह Google पर नहीं कर रहा है तो आपको सबसे पहले Google की अपको update कर लिना है दोस्तों तो उमीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई और एक बात और दोस्तों मेरे चैनल को मेरी जो वीडियो नहीं कर रहे हैं दोस्तों प्लीज मेरे चैनल सबस्राइब करना ना बोले अगर आपको कुछ पूछना चाहते है तो मुझे कमेंट करके जरूर बता है मैं definitely उसको कोशिश करके आपका answer देने की जरूर कोशिश तकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों और हो सके तो मुझे इंस्टागान और फेस्ट फोलो करना भी ना बोले इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा तो थेंक्यू दोस्तों